28 फरवरी 2022 को नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों आपको राइट आंसर देना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन बी हो जाएगा Madhabi Puri Buch. Option B right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 102 है दोस्तों, भारत का पहला राष्ट्रीय समुद्री सुरक्षा समन्वय फरवरी 2022 में किसे नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा जी अशोक कुमार को। ध्यान रखिएगा दोस्तों, करंट अफेयर के क्वेश्चंस हैं। फ्रैंक वाल्टर स्टीनमियर फरवरी 2022 में किस देश के दूसरी बार राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा Germany. Next question, question number 104, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई का नया चेयरमैन फरवरी 2022 में कौन बना है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी विनीत कुमार जोशी, इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 105 है, प्रोफेसर शांतिश्री धूलिपुडी पंडित किस विश्वविद्यालय की पहली महिला कुलपति फरवरी 2022 में बनी है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 106, शियोमारा कास्त्रो जनवरी 2022 में किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति बनी है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी हो जाएगा होंडुरास। होंडुरास इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107, निम्नलिखित में से किस स्थान पर म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर नामक संग्रहालय खोला गया है दोस्तों? तो दिए गए ऑप्शंस में से आपको राइट आंसर का चयन करना है। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए दुबई, संयुक्त अरब अमीरात, इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 108 है, युद्धग्रस्त यूक्रेन से भारतीय नागरिकों की स्वदेशी वापसी के लिए चलाए गए निकासी मिशन को क्या नाम दिया गया है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी हो जाएगा operation Ganga. Next question, question number 109 है, सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना पद त्याग सकता है पत्र लिखकर। किसको पत्र लिखकर? ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा राष्ट्रपति को। सर्वोच्च न्यायालय के संबंध में उपबद्ध संविधान के अनुच्छेद 124 से 147 में दिए गए हैं। सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश राष्ट्रपति को संबोधन द्वारा त्यागपत्र दे सकता है। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 110, निम्नलिखित में से कौन एक संवैधानिक संस्था नहीं है? आपको बताना है दोस्तों इनमें से कौन सी संवैधानिक संस्था नहीं है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी योजना आयोग। योजना आयोग का गठन एक मंत्रिमंडलीय प्रस्ताव द्वारा किया गया था। इसके विपरीत वित्त आयोग अनुच्छेद 280, चुनाव आयोग अनुच्छेद 324, लोक सेवा आयोग अनुच्छेद 315 से 322 के अंतर्गत भारतीय संविधान में उल्लिखित है। तो ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 111, दादा भाई नौरोजी के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन असत्य है? तो इनमें से आपको बताना है दिए गए विकल्प में से कौन सा कथन असत्य है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन डी हो जाएगा। उन्होंने चार बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। ऑप्शन डी यहाँ पे असत्य हो जाएगा। दादा भाई नौरोजी से पहले गुजराती भारतीय थे जो एल्फिस्टन कॉलेज बम्बई, वर्तमान मुंबई में गणित और भौतिकी के प्रोफेसर नियुक्त हुए थे। अठारह सौ बानवे में उदारवादी पार्टी की ओर से ब्रिटिश पार्लियामेंट का एक सदस्य निर्वाचित किया गया था और इन्होंने एक गुजराती पत्रिका राष्ट्र गोस्तार का आरंभ किया था और इन्होंने चार बार नहीं बल्कि तीन बार अठारह सौ छियासी और अठारह सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छह भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। तो यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे असत्य पूछा गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112, कांग्रेस के मंच से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में प्रथम बार स्वराज्य शब्द व्यक्त किया गया था? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बनारस अधिवेशन 1905। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113 है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो आपको दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है आपको चयन करना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, Frank Morris, India from Curzon to Nehru and after. Option D जो है युग्म सुमेलित नहीं है और बाकी ऑप्शंस जो हैं सुमेलित दिए गए हैं, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 114, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो इसमें भी आपको सुमेलित नहीं है ऑप्शन को, ऑप्शन का चयन करना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा, Bhagat Singh the Indian sociologist. Option A यहाँ पे सुमेलित नहीं दिया गया है। तो भगत सिंह किससे सुमेलित हो जाएंगे? भाई I am an atheist से संबंधित हैं दोस्तों। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 115, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या है? आपको बताना है दोस्तों, दिए गए ऑप्शंस में से क्या राइट आंसर हो जाएगा। एक कृत्रिम उपग्रह से विद्युत ऊर्जा का स्रोत सौर सेल होता है और इसी से 24 घंटे बिजली की आपूर्ति होती है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, सौर cell. Next question, question number 116, ध्वनि तरंगे नहीं चल, चल सकती। तो ध्वनि की जो तरंगे हैं किस में नहीं चल सकती हैं? ऑप्शन ए दिया गया ठोस में, ऑप्शन बी है द्रवों में, ऑप्शन सी है गैस में, ऑप्शन डी है निर्वात में। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा विकल्प सही हो जाएगा। तो ध्वनि तरंगों के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है और माध्यम में द्रव्यमान और घनत्व जितना अधिक होगा ध्वनि का वेग उतना ही अधिक होगा। तो हवा में ध्वनि की चाल 332 मीटर पर सेकेंड होती है, ध्यान रखिएगा, और यह तापमान बढ़ने के साथ बढ़ती जाती है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, क्योंकि निर्वात में ध्वनि तरंगें नहीं चल सकती हैं।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 117, दस्तार बंदाना, दस्तार बंदान कौन कहलाते थे? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, उलेमा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 118, ग्रामीण अवस्थापन विकास कोष का सृजन किसके अधीन किया गया है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, नाबार्ड के द्वारा किया गया है। और नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी दोस्तों, आपको कमेंट्स करके बताना है, नाबार्ड की स्थापना कब हुई थी। अगला क्वेश्चन, क्योंकि इस क्वेश्चन का आंसर मैं पिछले प्रैक्टिस सेट में करा चुका हूं, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 119 है। सूची फर्स्ट और सूची सेकेंड को सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर चुनें। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो एक तरफ दिया गया सूची फर्स्ट में जनजाति, दूसरी तरफ सूची सेकंड क्षेत्र दिया गया है। तो यहाँ पे आपको मिलान करना है। बीर होर झारखंड से संबंधित हो जाएगा दोस्तों, भूटिया सिक्किम से हो जाएगा थर्ड ऑप्शन से, और टोडा जो है आपका तमिलनाडु सेकंड ऑप्शन से मैच हो जाएगा। सेंटिनेलीज ऑप्शन ए अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह से संबंधित हो जाएगा। तो इस प्रकार यहाँ पे इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए हो जाएगा, ए का फोर, बी का थ्री, सी का टू, डी का one. Next question, question number 120, निम्नलिखित में से कौन एक व्यस्ततम सामुद्रिक व्यापार मार्ग है? तो आपको दोस्तों बताना है इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा। व्यस्ततम समुद्री मार्ग उत्तरी अटलांटिक महासागर है दोस्तों, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 121, निम्नलिखित में से शीतोष्ण घास के मैदान यूरेशिया में पाए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा steppes, option C right answer है। डाउन्स, डाउन्स जो है ऑस्ट्रेलिया, और प्रेरी जो है आपका उत्तरी अमेरिका, और वेल्डस, वेल्डस दक्षिण अफ्रीका, और पंपास इसमें दिया नहीं गया है लेकिन पंपास आपका जो है दक्षिणी अमेरिका से संबंधित हो जाएगा। तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 122, राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या फर्स्ट जोड़ता है, किसको जोड़ता है? तो राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या 1 प्रयागराज से हल्दिया पश्चिम बंगाल को जोड़ता है। वर्तमान में देश में 6 राष्ट्रीय जलमार्ग हैं। तो दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हो जाता है, आपको ध्यान रखना है कि देश में 6 राष्ट्रीय जलमार्ग हैं, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 123, विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, पूछा जाता है ये आपका।
तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 124, Narendra Modi the man the times पुस्तक लिखी गई है, किसके द्वारा लिखी गई है? तो Narendra Modi the man the times पुस्तक नीलांजन मुखोपाध्याय द्वारा लिखी गई। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 125 है, 2011 में निम्नलिखित राज्यों में से किस राज्य में उच्चतम लिंगानुपात है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो दिए गए विकल्पों में से तमिलनाडु का लिंगानुपात सर्वाधिक है दोस्तों, तमिलनाडु का लिंगानुपात सर्वाधिक है, जबकि इसके अतिरिक्त भारत में सर्वाधिक लिंगानुपात की यदि हम बात करें तो केरल का है दोस्तों, केरल राज्य में है। केरल राज्य में जो है नौ सौ छियानवे लिंगानुपात है दोस्तों, और जबकि तमिलनाडु का, तमिलनाडु का नौ सौ छियानवे है, सॉरी यहाँ पे तमिलनाडु का जो है नौ सौ छियानवे है दोस्तों। विकल्प के अकॉर्डिंग ऑप्शन ए तमिलनाडु आएगा, जबकि सर्वाधिक भारत में सर्वाधिक लिंगानुपात जो है वो केरल राज्य का है, ऐसे ध्यान रखना है आपको। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा इसका। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 126, ओजोन बायोस्फीयर बचाती है, किससे बचाती है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको राइट आंसर का चयन करना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों, अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाती है। तो ओजोन का सूत्र जो होता है ओ थ्री होता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 127, संगम ग्रंथ तोलकाप्पियम किस विषय पर आधारित है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, व्याकरण से, व्याकरण पर आधारित है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 128 है, सुमेलित करें। तो सुमेलित करना है, सूची फर्स्ट में लेखक हैं, सूची सेकंड में ग्रंथ हैं। तो कौटिल्य, कौटिल्य का ग्रंथ कौन सा हो जाएगा? अर्थशास्त्र से संबंधित हो जाएंगे। भद्रबाहु का कल्पसूत्र हो जाएगा, और कात्यायन का स्मृति हो जाएगा, और पतंजलि का तो आप सभी को पता है महाभाष्य इन्होंने लिखा है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। यहाँ पे ए का फोर, बी का थ्री, सी का वन, डी का टू। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतीस, लाख बख्श की उपाधि किस शासक को दी गई थी? तो आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कुतुबुद्दीन को लाख बख्श की उपाधि दी गई थी दोस्तों।
तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक को। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 130 है, दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पूर्व बलबन किस सुल्तान का प्रधानमंत्री था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा नसीरुद्दीन महमूद का काल बलबन के उत्कर्ष का काल था। उसके शासन, उसके काल में संपूर्ण शक्ति बलबन के हाथों में केंद्रित थी। अगस्त बारह सौ उनचास ईस्वी में बलबन ने अपनी पुत्री का विवाह नसीरुद्दीन से करा दिया। इस अवसर पर उसे उलुग खां की उपाधि और दरबार में उच्च पद दिया गया था दोस्तों। बारह सौ छियासठ में, बारह सौ छियासठ ईस्वी में नसरुद्दीन की मृत्यु के पश्चात बलबन गद्दी पर बैठा और अपने विरोधियों की समाप्ति के लिए उसने रक्त और लौह नीति अपनाई। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, रक्त और लौह नीति किसने अपनाई? तो बलबन ने रक्त और लौह नीति। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा नसरुद्दीन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 131, भारत में नृत्य, नाटक और संगीत के विकास को बढ़ावा देने की जिम्मेदारी निम्नलिखित में से किसकी है? तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा संगीत नाटक अकादमी, इसका सही जवाब हो जाएगा। और इसकी स्थापना की यदि हम बात करें तो 31 मई उन्नीस सौ बावन की गई थी। और किसके द्वारा? शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार द्वारा की गई थी 31 मई उन्नीस सौ बावन को इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों। और यह अकादमी कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में स्थित है, यह भी आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 132, सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह कौन सा है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, इजी प्रश्न है, सभी को इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा सभी पे। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों, शुक्र ग्रह सूर्य से निकटवर्ती दूसरा ग्रह है और शुक्र के वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की प्रचुरता होती है और इसके कारण यहाँ यह सौरमंडल का सर्वाधिक गर्म ग्रह होता है दोस्तों। तो ऑप्शन यहाँ पे जो है ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा शुक्र। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 133, भारत में हरित क्रांति अब तक किसके मामले में सर्वाधिक सफल रही है? तो भारत में हरित क्रांति गेहूं के मामले में सर्वाधिक सफल रही है दोस्तों। तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 134 है, अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह निम्नलिखित में से किसके द्वारा एक दूसरे से अलग किए गए हैं? तो इस क्वेश्चन के यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए दस चैनल। दस चैनल द्वारा अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह एक दूसरे से अलग किए गए हैं दोस्तों, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 135 है, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है?
तो उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है। वह मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीशों और राज्य के राज्यपाल के परामर्श से करता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 136 है, श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, ज्यादातर परीक्षाओं में ये पूछा जाता है। तो श्वेत क्रांति का संबंध किससे हो जाएगा दोस्तों? तो श्वेत क्रांति का जो संबंध है दुग्ध उत्पादन में वृद्धि से होता है। और श्वेत क्रांति का जनक कौन है? वर्गीज कुरियन को माना जाता है, ध्यान रखिएगा, वर्गीज कुरियन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर, तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी हो जाएगा, दुग्ध उत्पादन। नेक्स्ट एक सौ, क्वेश्चन नंबर 137 है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कोड से सही चुनें। तो एक तरफ दिया गया सूची फर्स्ट में मात्रक दिया गया, सूची सेकंड में राशि दी गई है। तो आपको बताना है दोस्तों, तो मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर किसका मात्रक होता है, किस राशि का है? तो त्वरण का मात्रक होता है, त्वरण का मात्रक क्या होता है? मीटर प्रति सेकंड होता है स्क्वायर। ऑप्शन बी में दिया गया न्यूटन सेकंड, न्यूटन सेकंड किसका होता है? आवेग का होता है। तो न्यूटन सेकंड जो है आवेग का मात्रक न्यूटन सेकंड होता है। न्यूटन ऑप्शन सी में दिया गया है, तो ये बल का मात्रक होता है, बल का मात्रक न्यूटन होता है। और कृत कार्य, कार्य का मात्रक जूल हो जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पे ए का फोर, बी का वन, सी का टू, डी का थ्री। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 138, अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन के यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, वाशिंगटन में स्थित है दोस्तों। और इसकी स्थापना की यदि हम बात करें तो 29 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन में की गई थी दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 139, दादा साहब फाल्के पुरस्कार सर्वप्रथम किसे मिला? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सर्वप्रथम श्रीमती देविका रानी को वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया गया था और वर्ष 2017 का पैंसठवां दादा साहेब फाल्के पुरस्कार विनोद खन्ना को 13 अप्रैल 2018 को दिया गया है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, श्रीमती देविका रानी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 140, भारत ने सर्वप्रथम किस ओलंपिक खेल में हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, भारत ने सर्वप्रथम 1980 मास्को, 1980 मास्को ओलंपिक खेल में हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 141, कार्तिक एक लोक नृत्य है किसका? तो कार्तिक एक लोक नृत्य है किसका है? तो कार्तिक बुंदेलखंड का एक लोक नृत्य है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 142, प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक भीमसेन जोशी संबंधित हैं, तो किससे संबंधित है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, किराना घराने से संबंधित है। क्वेश्चन नंबर 143 है, निम्न में से कौन कथक कलाकार नहीं है? तो कथक कलाकार दिए गए ऑप्शंस में से कौन नहीं है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों किशन महाराज कथक कलाकार नहीं थे, ये एक विख्यात तबला वादक थे, ध्यान रखिएगा, तबला वादक। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, किशन महाराज। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 144, वर्ष 2011 के अनुसार कोड से सही उत्तर चुनें। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ए हो जाएगा। क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश देश का चौथा बड़ा राज्य है, इस बात को भी ध्यान रखना है आपको। दूसरा, देश की जनसंख्या में उत्तर प्रदेश का 16.5% का योगदान है, ये भी सही है। और उत्तर प्रदेश की साक्षरता दर राष्ट्रीय औसत से कम है, इस पॉइंट को भी ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे आपका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, पहला, दूसरा और चौथा ऑप्शन सही दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 145, वर्ष 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में सबसे कम महिला साक्षरता है? तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, सॉरी इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, रामपुर। वर्ष 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के रामपुर में सबसे कम महिला साक्षरता है, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 146, फोन लाइन और मॉडेम की सहायता से इंटरनेट से कनेक्ट करना क्या कहलाता है? तो फोन लाइन और मॉडेम की सहायता से इंटरनेट को कनेक्ट करना डायलअप कहलाता है। तो ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, डायलअप। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 147, साइबर सुरक्षा से संबंधित नहीं है। दिए गए ऑप्शंस में से आपको बताना है कौन सा ऑप्शन साइबर सुरक्षा से संबंधित नहीं है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं, इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 148, मोबाइल फोन और टैबलेट के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम है।
तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो सही जवाब हो जाएगा ये सभी हो जाएगा, विंडोज़ ओएस, एंड्रॉयड ओएस और आईओएस, सभी ऑप्शन सही हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास, कर्सर है, आपको बताना है कर्सर क्या है। तो कर्सर एक पतली ब्लिंकिंग लाइन होती है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पचास है, कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या है? तो कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण सिस्टम सॉफ्टवेयर ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों ये रहे आपके पार्ट थर्ड सामान्य जानकारी से। क्वेश्चन नंबर एक सौ एक है, मेरी पॉलिसी मेरे हाथ अभियान का शुभारंभ छब्बीस फरवरी दो हज़ार बाईस को किस स्थान पर किया गया है? तो ऑप्शन ए दिया गया इंदौर मध्य प्रदेश, ऑप्शन बी है लखनऊ उत्तर प्रदेश, ऑप्शन सी है पटना बिहार, ऑप्शन डी है गुरुग्राम हरियाणा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, इंदौर मध्य प्रदेश इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ दो है दोस्तों, पूर्वोत्तर राज्यों के मंत्रियों का क्षेत्रीय सम्मेलन अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार बाईस को किस स्थान पर आयोजित किया गया? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, गुवाहाटी असम में आयोजित किया गया है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ तीन है, गाइदिन्ल्यू रेलवे स्टेशन पर जनवरी दो हज़ार बाईस में पहली बार मालगाड़ी पहुंची, यह रेलवे स्टेशन कहाँ स्थित है? तो यहाँ इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, तमेंगलोंग मणिपुर में स्थित है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ चार है, किस केंद्रीय मंत्री ने कोल इंडिया लिमिटेड की उद्यम संसाधन योजना ईआरपी प्रणाली का उद्घाटन फरवरी दो हज़ार बाईस में किया है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, Pralhad Joshi, option A right answer है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पाँच, एशिया का सबसे बड़ा जनजातीय उत्सव मेदारम जतारा फरवरी दो हज़ार बाईस में किस राज्य में मनाया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, तेलंगाना राज्य में मनाया गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ छह है, ऐतिहासिक घटना चौरी चौरा कांड ने चार फरवरी दो हज़ार बाईस को एक सौ वर्ष पूर्ण किए, यह घटना किस राज्य से संबंधित थी? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, उत्तर प्रदेश इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सात है, उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस से संबंधित कथनों में से सत्य कथन कथनों का चयन कीजिए। तो ऑप्शन ए दिया गया उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव दो हज़ार बाईस सात चरणों दस फरवरी से दस मार्च से संपन्न किए। दूसरा दिया गया है उत्तर प्रदेश में विधानसभा सीटों की संख्या चार सौ तीन जबकि लोकसभा में सीटों की संख्या अस्सी है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, पहला व दूसरा दोनों ऑप्शन यहाँ पे सही है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ आठ, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किस स्थान पर एटीएस कमांडो प्रशिक्षण केंद्र का शिलान्यास चार जनवरी दो हज़ार बाईस को किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन डी देवबंद। देवबंद कहाँ है? उत्तर प्रदेश के सहारनपुर में स्थित है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ नौ, वैदिक साहित्य में सभा और समिति को किस देवता की दो पुत्रियां कहा गया है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए प्रजापति को कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ दस, दिल्ली का वह सुल्तान कौन था जिसकी मृत्यु पोलो खेलते हुए हुई थी? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे? ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, कुतुबुद्दीन ऐबक इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ ग्यारह, ब्रिटिश सरकार ने भारत पर सीधे शासन करना कब आरंभ किया था? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, प्लासी के युद्ध के पश्चात। ऑप्शन ए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ बारह, प्लासी का युद्ध किनके मध्य हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से, ध्यान रखिएगा। तो प्लासी का युद्ध तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी को बंगाल के अंतिम स्वतंत्र नवाब सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के नेतृत्व में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के मध्य लड़ा गया था दोस्तों, ध्यान रखिएगा। इसका यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के मध्य। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ तेरह है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संगीत के ठुमरी रूप को लोकप्रिय बनाने के लिए नहीं जाना जाता है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, अमीर खुसरो इसका सही जवाब है। अमीर खुसरो तबला सितार के आविष्कार मान, माने जाते हैं दोस्तों, जबकि तानसेन, नवाब वाजिद अली शाह और सिद्धेश्वरी देवी को भारतीय संगीत के ठुमरी रूप को लोकप्रिय बनाने के लिए जाना जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी यहाँ पे सही हो जाएगा। यहाँ पे पूछा गया है लोकप्रिय बनाने के लिए नहीं जाना जाता, तो Amir Khusro option B right answer है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदह, ताजे जल का सबसे बड़ा जलाशय क्या है? ताजे जल का सबसे बड़ा जलाशय क्या है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ग्लेशियर है दोस्तों, राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पंद्रह, भारत के दक्षिणी छोर का नाम क्या है? तो भारत के दक्षिणी छोर का नाम निकोबार द्वीप में स्थित इंदिरा पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा दोस्तों, निकोबार द्वीप में स्थित Indira point, option C right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व का सबसे बड़ा देश है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, सातवां सबसे बड़ा देश है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह, पृथ्वी का विशालतम पारिस्थितिक तंत्र है, आपको बताना है पृथ्वी का विशालतम पारिस्थितिक तंत्र इनमें से कौन सा है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, बायोम हो जाएगा इसका सही जवाब। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह, मौलिक अधिकारों को लागू करने के लिए निम्नलिखित में से क्या न्यायालय द्वारा जारी किया जा सकता है? तो अनुच्छेद बत्तीस मूल अधिकारों के उल्लंघन के विरुद्ध नागरिकों को उपचार प्रदान करने के लिए उच्चतम न्यायालय को प्रारंभिक अधिकारिता प्रदान करता है, जिसे समादेश रिट कहा जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, समादेश रिट कहा जाता है।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, किस संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा संसद में मतदान की आयु को कम करके 21 से 18 वर्ष किया गया है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी द्वारा संसद में मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष की गई है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 120, ब्याज दर नीति किसका अंग है? आपको बताना है दोस्तों। दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा, मुद्रा नीति इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 121, नाबार्ड का पूर्ण रूप बताइए। तो नाबार्ड का पूर्ण रूप इनमें से कौन सा हो जाएगा दोस्तों? तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, national bank for agriculture and rural development, option A right answer हो जाएगा। और इसकी स्थापना 12 जुलाई 1982 को हुई थी और इसका जो मुख्यालय है मुंबई महाराष्ट्र में है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 122, सबसे छोटा फूलों वाला पुष्पी पौधा कौन सा है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा Wolffia, option D right answer हो जाएगा। वोल्फिया सबसे छोटा फूलों वाला पौधा है या सबसे छोटा आवृत बीजी पौधा है, इसको डकवीड या वाटरमिल भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 123, इंसुलिन क्या है? दोस्तों आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से इंसुलिन क्या है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, रुधिर शर्करा को घटाती है। इंसुलिन रुधिर शर्करा को घटाती है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 124 है, ठंडे देशों में शीतकाल में झीलें जम जाती हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 125, मोबाइल फोन का आविष्कार किसने किया था? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मोबाइल फोन का आविष्कार मार्टिन कूपर ने किया था, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 126 है, निम्नलिखित रचनाओं को उनके रचयिता के साथ मिलान कीजिए। सूची फर्स्ट है, सूची सेकंड दी गई है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा। ए का 4, बी का 1, सी का 3, डी का 2। तो ए का 4 गीत गोविंद जयदेव की है, योग शास्त्र हेमचंद्र की है, श्री भाष्यम रामानुज की है और सिद्धांत शिरोमणि भास्कराचार्य की है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 127 है दोस्तों, भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित प्रथम विदेशी कौन थे? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अब्दुल गफ्फार खान, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 128, यह दिवस, यह दिवस इक्विनोक्स कहलाता है, यह दिवस इक्विनोक्स कहलाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी हो जाएगा, 21 मार्च कहलाता है।
इक्विनोक्स 21 मार्च कहलाता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 129, पशुपालन का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुआ है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, बागौर से इसका सही जवाब है दोस्तों। मध्य प्रदेश में आदमगढ़ से और राजस्थान में बागौर से पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, जिसका अनुमानित समय लगभग 5000 ईसा पूर्व है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 130, प्लासी का युद्ध किनके बीच हुआ था? बताना है दोस्तों, दिए गए ऑप्शंस में से आपको राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ईस्ट इंडिया कंपनी और Sirajuddaula, option C right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 131, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह कौन सा देश है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, इंडोनेशिया। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप समूह इंडोनेशिया है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 132, हेलिगोलैंड निम्नलिखित में से किस देश का द्वीप है दोस्तों? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, Germany, option B right answer है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 133 है, मुंबई उच्च तेल क्षेत्र कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, अरब सागर का महाद्वीपीय shelf. Next question, question number 134, Bharat के प्रथम राष्ट्रपति के रूप में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का चुनाव किया गया था। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, संविधान सभा द्वारा, इसका सही जवाब हो जाएगा। 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा ने विधिवत डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष निर्वाचित किया, जो 24 जून 1950 तक रहे। जब 24 जनवरी 1950 से ही संविधान सभा द्वारा इन्हें प्रथम राष्ट्रपति चुना गया था। लोकसभा का गठन होने के पश्चात इन्हें वर्ष उन्नीस सौ बावन से वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन तक पुनः राष्ट्रपति निर्वाचित किया गया। बाद में दूसरी लोकसभा काल में वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन से वर्ष उन्नीस सौ बासठ तक ये राष्ट्रपति रहे दोस्तों, ध्यान रखिएगा, उन्नीस सौ बासठ तक राष्ट्रपति रहे थे इनका, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 135, सीमेंट का दृढ़ीकरण किसके कारण होता है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, निर्जलीकरण, ऑप्शन डी राइट आंसर है। सीमेंट का प्रयोग सबसे पहले जोसेफ आस्पडिन नामक वैज्ञानिक ने 1824 ईस्वी में किया था। इसका दृढ़ीकरण निर्जलीकरण के कारण होता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 136, हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए प्रयुक्त गैस है, आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी एथिलीन हो जाएगा। कच्चे फलों को पकाने और उनके संरक्षण में निश्चेतक के रूप में मस्टर्ड गैस आदि बनाने में एथिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 137, एंजाइम क्या होते हैं?
तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, एंजाइम प्रोटीन होते हैं, ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 138, लीग ऑफ नेशंस की स्थापना कब की हुई थी? तो लीग ऑफ नेशंस की स्थापना 10 जनवरी 1920 में हुई थी। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, 10 जनवरी 1920। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 139 है, प्रतिवर्ष कितने क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, 6 क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार प्रदान किया जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 140, निम्नलिखित में से किस खेल में खिलाड़ी को पुगलिस्ट कहा जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, मुक्केबाजी, boxing, option B right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 141, तानसेन का मकबरा कहाँ स्थित है? दिए गए ऑप्शंस में से दोस्तों आपको राइट आंसर का जवाब देना है। तो तानसेन का मकबरा उत्तर प्रदेश के ग्वालियर में स्थित है। तो यहाँ राइट आंसर जो है इस क्वेश्चन का हो जाएगा ऑप्शन बी, ग्वालियर में स्थित है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 142, लोक नृत्य राहुला का संबंध उत्तर प्रदेश के निम्न में से किस एक क्षेत्र से है? तो लोक नृत्य राहुला का संबंध उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र से है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 143, ताज महोत्सव किस महीने में मनाया जाता है? तो ताज महोत्सव उत्तर प्रदेश के आगरा जिले के शिल्पग्राम में एक वार्षिक 10 दिवसीय महोत्सव है जो प्रत्येक वर्ष 18 फरवरी से 27 फरवरी तक मनाया जाता है। ध्यान रखिएगा, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 144, निम्न में कौन जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा जनपद है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, प्रयागराज इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 145, जनगणना वर्ष 2011 के अनुसार सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला है। तो जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला गौतम बुद्ध नगर है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 146 है, डीवी किस पर आधारित है? तो डीवी ऑप्टिकल डिस्क तकनीकी पर आधारित है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्टिकल डिस्क तकनीकी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस है दोस्तों, यूनिवेक, यूनिवेक क्या है? तो इसका सही जवाब जो हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए हो जाएगा, universal automatic computer, option A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 148, अंडू कमांड है, इनमें से कौन सी है? राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, control plus Z, option C right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास, Libre Office Writer spreadsheet file का एक्सटेंशन होता है। तो Libre Office Writer spreadsheet file का एक्सटेंशन डॉट ओ डी एस होता है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 150, इंटरनेट कनेक्शन के लिए उपयोग होने वाली डिवाइस है। तो इंटरनेट कनेक्शन के लिए उपयोग होने वाली डिवाइस मॉडेम है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों। किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, न्यायमूर्ति रेखा दीक्षित। इसका सही जवाब हो जाएगा। न्यायमूर्ति रेखा दीक्षित को उत्तर प्रदेश लोक सेवा अधिकरण का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। वह इस अधिकरण की पहली महिला अध्यक्ष हैं और इन्होंने न्यायमूर्ति सुधीर सक्सेना का स्थान लिया है दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा, ऑप्शन पहला राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 102 है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने नगरीय विकास के लिए कितनी धनराशि की परियोजनाओं का लोकार्पण व शिलान्यास 4 जनवरी 2022 को किया है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा 3800 करोड़, यहाँ पे सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 103 है दोस्तों। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तर प्रदेश के किस जनपद में प्रदेश के पहले खेल विश्वविद्यालय का शिलान्यास 2 जनवरी 2022 को किया है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा मेरठ, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद के नाम पर उत्तर प्रदेश के मेरठ जनपद में प्रदेश के पहले खेल विश्वविद्यालय का शिलान्यास किया है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 104 है। उत्तर प्रदेश के किस रेलवे स्टेशन का नाम 1 जनवरी 2022 को परिवर्तित कर वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन का नाम कर दिया गया है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, झांसी रेलवे स्टेशन। उत्तर प्रदेश के झांसी रेलवे स्टेशन का नाम परिवर्तित कर वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। यह स्टेशन उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड क्षेत्र के झांसी शहर में स्थित एक प्रमुख स्टेशन है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 105 है दोस्तों। फरवरी 2022 में भारत ने किस देश के साथ व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा दोस्तों, संयुक्त अरब अमीरात। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 106 है। भारत और किस देश ने द्विपक्षीय स्वैप व्यवस्था का नवीनीकरण फरवरी 2022 में किया है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी जापान, इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107 है।
रूस ने यूक्रेन पर 24 फरवरी 2022 को हमला किया। यूक्रेन किस महाद्वीप में स्थित है? तो दोस्तों आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। तो यूक्रेन पूर्वी यूरोप महाद्वीप में स्थित एक देश है। इसकी राजधानी कीव और मुद्रा रिवनिया है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा यूरोप। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 108 है दोस्तों। भारतीय रिजर्व बैंक ने 3 फरवरी 2022 को किस बैंक का लाइसेंस रद्द कर दिया है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, Independence cooperative bank limited. Option D right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 109, पुरालेख विद्या का अभिप्राय है। तो पुरालेख विद्या का अभिप्राय किससे है दोस्तों आपको बताना है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी, शिलालेखों का अध्ययन पुरालेख शास्त्र कहते हैं दोस्तों। यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 110, बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल किसे बनाया गया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, परीक्षा के दृष्टिकोण से ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, वारेन हेस्टिंग्स। 1773 ईस्वी के रेगुलेटिंग एक्ट द्वारा वारेन हेस्टिंग्स को 1714 ईस्वी में बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया था और इस गवर्नर जनरल के काल में पारित सत्रह सौ चौरासी ईस्वी के पिट्स इंडिया अधिनियम ने कंपनी के कार्यों को ब्रिटिश संसद के नियंत्रण में दे दिया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 111 है, कवि कालिदास किसके राजकवि थे? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112 है दोस्तों, वह राज्य कौन सा है जहां गरबा नृत्य सर्वाधिक प्रचलित है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी हो जाएगा, गुजरात। सही जवाब हो जाएगा, गरबा नृत्य गुजरात में प्रचलित है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113, हमारे सौरमंडल में सबसे बड़ा ग्रह है। तो आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। तो हमारे सौरमंडल में सबसे बड़ा ग्रह जो है वो बृहस्पति है। तो यहाँ पे बी राइट आंसर हो जाएगा, बृहस्पति है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 114 है, विश्व की छत निम्नलिखित में से किसको कहा जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, पामीर का पठार। मध्य एशिया में स्थित पामीर के पठार को विश्व की छत कहते हैं दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 115 है, विश्व में सबसे बड़ा माइग्रोन, मैंग्रोव वन निम्नलिखित में से कौन सा है? तो विश्व में सबसे बड़ा मैनग्रोव वन निम्नलिखित में से कौन सा है आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, सुंदरवन। विश्व में सबसे बड़ा माइग्रोन वन सुंदरवन डेल्टा क्षेत्र में पाया जाता है। यह दलदली क्षेत्रों में आसानी से उगता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 116, रेडक्लिफ लाइन किन दो देशों के मध्य सीमा रेखा है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, भारत और पाकिस्तान।
रेडक्लिफ लाइन भारत और पाकिस्तान के मध्य सीमा निर्धारित करती है। यह भारत के गुजरात, राजस्थान, पंजाब, जम्मू कश्मीर राज्यों को पाकिस्तान से अलग करती है। ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 117, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा किसे कहा है, कहा था? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, सांविधि-, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। डॉक्टर बी आर अंबेडकर ने संविधान का हृदय और आत्मा संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32 को कहा है। अनुच्छेद 32 के अंतर्गत भाग 3 में प्रदत्त मूलाधिकारों को प्रवर्तित कराने के लिए समुचित कार्यवाहियों द्वारा उच्चतम न्यायालय में समावेश, समावेदन करने का अधिकार प्रत्याभूत किया गया है। मूलाधिकारों को परिवर्तित कराने का अधिकार नागरिक और अनागरिक सभी व्यक्तियों को प्राप्त है, क्योंकि यह भाग 3 में विहित मूलाधिकारों का अभिन्न अंग है दोस्तों। तो ध्यान रखिएगा, ऑप्शन थर्ड यहाँ पे ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 118, भारत के संविधान में मौलिक अधिकार हैं, तो आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए, मूल अधिकार का हिस्सा थे। भारतीय संविधान में मूल अधिकार का मूल संविधान का एक हिस्सा थे। मूलाधिकार समानता का सृजन नहीं करते, बल्कि समाज हित के व्यापक दृष्टिकोण से इन पर परिस्थितियों के अनुरूप तर्कपूर्ण प्रतिबंध भी लगाए गए हैं दोस्तों। भारतीय संविधान में मूल अधिकार अनुच्छेद 12 से 35 तक लगभग 23 अनुच्छेद में उपबंधित हैं, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 119, निम्नलिखित में से कौन सी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती है? तो आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा, भारत के राष्ट्रपति द्वारा लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं की जाती है, तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि लोकसभा अध्यक्ष अपने का चुनाव स्वयं करती है। अनुच्छेद 93 के अनुसार अध्यक्ष अपने पद पर तब तक बना रहता है जब तक वह लोकसभा का सदस्य है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 120, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए। तो सूची फर्स्ट में पुस्तक दी गई है, सूची सेकंड में लेखक दिए गए हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा wealth of nation Adam Smith की है, वेल्थ ऑफ नेशन थर्ड से मिलान हो जाएगा। दास कैपिटल आपका जो है कार्ल मार्क्स से संबंधित हो जाएगा, फोर से संबंधित हो जाएगा। How to pay for war Keynes से संबंधित हो जाएगा ये सेकंड से। प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स ये मार्शल केस के लेखक हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी हो जाएगा, ए का थ्री, बी का फोर, सी का टू, डी का वन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 121, वुल और वियर शब्द किससे संबंधित है?
तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, स्टॉक बाजार, इसका सही जवाब है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 122 है, तारों के टिमटिमाने का क्या कारण है? आपको बताना है दोस्तों, दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो तारों के टिमटिमाने का कारण प्रकाश का अपवर्तन होता है दोस्तों। तो राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, वायुमंडलीय अपवर्तन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 123, कपड़ों पर जंग के दाग किसके द्वारा हटाए जा सकते हैं? तो राइट आंसर जो होगा इसका दोस्तों ऑप्शन डी हो जाएगा, ऑक्सैलिक अम्ल, इसका सही जवाब है। ऑक्सैलिक अम्ल का उपयोग फोटोग्राफी, कपड़े में लगे स्याही के धब्बे, जंग के दाग हटाने में किया जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 124, उर्वरकों के निर्माण में निम्नलिखित में से कौन सा तत्व प्रयोग में लाया जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, पोटेशियम, इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 125 है, विश्व व्यापार संगठन को पहले क्या कहते थे? तो विश्व व्यापार संगठन को पहले गैट कहते थे। वर्ष उन्नीस सौ पंचानवे में विश्व व्यापार संगठन की स्थापना की गई थी। यह विश्व व्यापार पर नजर रखने वाली प्रमुख संस्था है। वर्तमान में इसके सदस्य देशों की जो संख्या है वो 150 है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, गैट। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 126, खगोल भौतिकी के लिए भारत में जन्मे किस वैज्ञानिक को नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया था? तो राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा, प्रोफेसर चंद्रशेखर। खगोल भौतिकी के लिए भारत में जन्मे प्रोफेसर चंद्रशेखर को नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 127, संतोष ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? आपको बताना है दोस्तों। तो संतोष ट्रॉफी फुटबॉल खेल से संबंधित है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 128 है, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो आपको बताना है पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है। तो पृथ्वी दिवस प्रतिवर्ष 22 अप्रैल को मनाया जाता है और इस दिन पर्यावरण की सुरक्षा के लिए वैश्विक स्तर पर जागरूकता कार्यक्रम और प्रदर्शनों का आयोजन किया जाता है। प्रथम पृथ्वी दिवस 1970 में मनाया गया था, 1970 में मनाया गया था दोस्तों, ध्यान रखना है इस बात को। यह दिवस वर्तमान में एक सौ बानवे से अधिक देशों में प्रतिवर्ष मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर जो होगा ऑप्शन बी होगा, 22 अप्रैल। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 129, मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है? तो मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी जो इमारत है अन्नागार है दोस्तों, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, अन्नागार। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 130, हड़प नीति निम्नलिखित में से किसके द्वारा लागू की गई थी? तो हड़प नीति लॉर्ड डलहौजी द्वारा लागू की गई थी, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, लॉर्ड डलहौजी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 131 है, भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान किसने लगाया था?
तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा भारत की राष्ट्रीय आय का सर्वप्रथम अनुमान वर्ष उन्नीस सौ वर्ष अठारह सौ अड़सठ में दादा भाई नौरोजी ने लगाया था और इन्होंने अपनी पुस्तक the poverty and un British rule of India में भारत की राष्ट्रीय आय 340 करोड़ और प्रति व्यक्ति आय 20 रुपये बताई थी। स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात केंद्रीय सरकार ने 4 अगस्त उन्नीस सौ उनचास को एक राष्ट्रीय समिति की नियुक्ति की और प्रोफेसर पीसी महालनोबिस को इस समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया और इस समिति ने प्रति व्यक्ति आय दो सौ छियालीस रुपये का अनुमान लगाया था। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा दादा भाई नौरोजी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 132 है, गुप्त शासकों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, राजपद वंशागत और सिंहासन सदा सबसे बड़े पुत्र को मिलता था। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 133 है, निम्नलिखित में से कौन भरतनाट्यम की नृत्यांगना नहीं है? आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी हो जाएगा, सितारा देवी इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 134 है, किस तिथि को पृथ्वी सूर्य के निकट होती है? महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, 3 जनवरी। पृथ्वी प्रत्येक वर्ष 3 जनवरी को सूर्य के अत्यंत निकट आ जाती है। यह प्रत्येक वर्ष लगभग 4 जुलाई को सूर्य से सर्वाधिक दूरी पर होती है। ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 135 है, पेरू की राजधानी है। तो पेरू की राजधानी आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। पेरू का सबसे बड़ा शहर और उसकी राजधानी लीमा है दोस्तों। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 136, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा दोस्तों, विश्व का सबसे बड़ा द्वीप ग्रीनलैंड है। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 137 है, भारत पूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य कब बना? महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी दोस्तों आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, 26 जनवरी 1950। संविधान के अनुसार भारत 26 जनवरी 1950 को प्रभुत्व संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य बना। उसी समय से भारत के लोग 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। डॉक्टर बी आर अंबेडकर की अध्यक्षता वाली प्रारूप समिति की रिपोर्ट पर सहमति व्यक्त करते हुए संविधान सभा ने 26 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को संविधान पारित कर दिया था। दोस्तों ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 138 है, पंचायत राज प्रणाली पहले किन दो राज्यों में लागू की गई थी? महत्वपूर्ण प्रश्न है ये भी दोस्तों।
तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, आंध्र प्रदेश और राजस्थान, इसका सही जवाब है। जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर में पंचायती राज का उद्घाटन किया। उसी वर्ष में बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर पंचायती राज व्यवस्था को आंध्र प्रदेश में भी लागू किया गया। तो बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो जाता है आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ है? आपको बताना है दोस्तों। तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय नीदरलैंड के हेग शहर में स्थित है। यह संयुक्त राष्ट्र संघ का प्रधान न्यायिक अंग है दोस्तों, और इसमें पंद्रह न्यायाधीश होते हैं जिनका निर्वाचन नौ वर्ष की अवधि के लिए महासभा और सुरक्षा परिषद के सदस्य करते हैं। तो महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा हेग। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ चालीस, निम्नलिखित में से किस तिथि को प्रतिवर्ष खेल दिवस मनाया जाता है? तो भारत में प्रतिवर्ष उनतीस अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस मनाया जाता है। यह दिवस हॉकी के महान खिलाड़ी ध्यानचंद के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ बत्तीस, उन्नीस सौ छत्तीस में भारत के लिए ओलंपिक खेलों में हॉकी के हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था। दोस्तों ध्यान रखिएगा, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा उनतीस अगस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतालीस है, ठुमरी गायिका गिरिजा देवी का संबंध है। तो ठुमरी गायिका गिरिजा देवी का जो संबंध है बनारस घराने से है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ बयालीस, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य ब्रज क्षेत्र का है? तो आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा लोक नृत्य ब्रज क्षेत्र का है। चरकुला लोक नृत्य ब्रज क्षेत्र से संबंधित है दोस्तों, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा Charkula. Next question, question number एक सौ तैंतालीस है, सैयद सालार मेला कहाँ लगता है दोस्तों? तो सैयद सालार मेला बहराइच में लगता है, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ चवालीस है, जनगणना वर्ष दो हज़ार ग्यारह के अनुसार सबसे कम जनसंख्या वाला जिला है। तो आपको बताना है दोस्तों सबसे कम जनसंख्या वाला जिला इनमें से कौन सा है दिए गए ऑप्शंस में से। तो वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार सबसे कम जनसंख्या वाला जनपद महोबा है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतालीस, जनगणना वर्ष दो हज़ार ग्यारह के अनुसार राज्य में दस लाख ही नगरों की संख्या है। तो वर्ष दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार दस लाख ही नगरों की संख्या सात है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ छियालीस, मार्केट में विश्व का पहला लैपटॉप कंप्यूटर कब और किसके द्वारा आया? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा, मार्केट में विश्व का पहला कंप्यूटर वर्ष उन्नीस सौ इक्यासी में एप्सो द्वारा लाया गया था। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा एप्सो उन्नीस सौ इक्यासी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस है, कैड का पूर्ण रूप है। तो कैड का पूरा नाम आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो कैड का पूर्ण रूप जो हो जाता है computer aided design, option A right answer हो जाएगा, कंप्यूटर एडेड डिजाइन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ अड़तालीस, डेजी व्हील प्रिंटर एक प्रकार का है, आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो डेजी व्हील प्रिंटर एक प्रकार का इंपैक्ट प्रिंटर है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, इंपैक्ट प्रिंटर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास, इनमें से कौन एक सर्च इंजन है, आपको बताना है दोस्तों। सर्च इंजन इनमें से कौन सा है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा डी हो जाएगा, ये सभी सर्च इंजन के अंतर्गत आते हैं, बिग व याहू, गूगल, लाइकोस, ये सभी जो है सर्च इंजन है। अगला क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है इस प्रैक्टिस सेट का, एक समय पर हम ईमेल की अधिकतम संख्या को मिटा सकते हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, एक समय पर हम ईमेल की अधिकतम संख्या को एक साथ मिटा सकते हैं। तो ये ऑप्शन जो है यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा दोस्तों। हैं आज की इस क्लास के क्वेश्चन नंबर 101 से। क्वेश्चन नंबर 101 है, gas authority of India limited ने किस स्थान पर सीजीडी नेटवर्क में हाइड्रोजन के मिश्रण की भारत की पहली परियोजना शुरू की है? तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा दोस्तों, आपको इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, Indore, Madhya Pradesh, option B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 102 है, निम्नलिखित में से किस देश ने एक नई नौसैन्य वायु रक्षा प्रणाली का सफलतापूर्वक परीक्षण फरवरी 2022 में किया है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, इजराइल ने किया है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 103 है दोस्तों, निम्नलिखित में से किस पनडुब्बी ने फरवरी 2022 में अपनी पहली समुद्री परीक्षण यात्रा शुरू की है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, वगीर यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 104 है, निम्नलिखित में से किस देश ने लॉन्ग मार्च 8 रॉकेट द्वारा एक साथ 22 उप-, उपग्रहों की फरवरी 2022 में अंतरिक्ष में स्थापित किया है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी है, चीन ने स्थापित किया है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 105 है, drugs controller general of India DCGI ने किस आयु वर्ग तक के बच्चों के लिए biological E corona vaccine Corbevax के इस्तेमाल को फरवरी 2022 में मंजूरी प्रदान की है? तो दिए गए ऑप्शंस में से दोस्तों आपको राइट आंसर का चयन करना है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी, 12 से 18 वर्ष तक के आयु वर्ग के बच्चों के लिए यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 106, भारतीय महिला खिलाड़ी की आर वनीता ने किस खेल से संन्यास लेने की घोषणा 21 फरवरी 2022 को की? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, क्रिकेट, इसका सही जवाब है।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107 है, निम्नलिखित में से किसे IPL franchise Kolkata Knight Riders का नया कप्तान 16 फरवरी 2022 को बनाया गया है? तो सही जवाब ऑप्शन बी हो जाएगा, श्रेयस अय्यर हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107 हो चुका है। 108 क्वेश्चन नंबर देखेंगे, निम्नलिखित में से किस टेनिस खिलाड़ी ने मैक्सिको ओपन टेनिस टूर्नामेंट का पुरुष एकल खिताब फरवरी 2022 में जीता है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, राफेल नडाल इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 109 है, ईंटों की कृत्रिम गोदी वाला एकमात्र सिंधु स्थल कौन सा है? कौन सा था दोस्तों? आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से राइट आंसर का चयन करना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, लोथल इसका सही जवाब है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 110 है, दिल्ली सल्तनत का उद्धारक किसे कहा जाता है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर देना है आपको। तो दिल्ली सल्तनत का उद्धारक गयासुद्दीन बलबन को कहा जाता है, ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 111 है, मंगल पांडे ने वर्ष अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की प्रथम गोली चलाई थी। ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, बैरकपुर में इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112, गुप्त राजा जिसने विक्रमादित्य की पदवी ग्रहण की थी वह था, वह कौन था? दिए गए ऑप्शंस में से आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, चंद्रगुप्त यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 13, निम्नलिखित कलाकारों और उनके कला रूपों का मेल मिलाइए। सूची फर्स्ट में कलाकार दिए गए हैं, सूची सेकंड में कला रूप हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, यहाँ पे इसका सही जवाब है। ए का दूसरा उस्ताद अलाउद्दीन खान का सेकंड से मिलान कर दीजिए, हेमा मालिनी का फर्स्ट से कर दीजिए, भारतनाट्यम से है, और बिरजू महाराज का संबंध जो है कथक नृत्य से है, पंडित शिव कुमार शर्मा का संतूर से है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो है ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 114, विषुवत रेखा पर गुरुत्व के कारण त्वरण में क्या परिवर्तन होता है? आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए, ध्रुवों पर त्वरण की अपेक्षा कम है। विषुवत रेखा पर गुरुत्व के कारण त्वरण ध्रुवों पर त्वरण की अपेक्षा कम है, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 115, माले किसकी राजधानी है? बताना है दोस्तों आपको दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा राइट आंसर हो जाएगा।
तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों है माले मालदीव की राजधानी है। ऑप्शन सी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 116, मासाई निम्नलिखित में से किसकी आदिम जनजाति है? बताना है दोस्तों आपको दिए गए ऑप्शंस में से। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, पूर्वी अफ्रीका के मासाई जनजाति के लोग दक्षिण केन्या और उत्तरी लंजा तंजानिया में महान विभ्रंश घाटी के अर्ध शुष्क और शुष्क क्षेत्र में निर्वास निवास करते हैं। इस जनजाति के लोग आय के लिए विभिन्न पशुओं पर निर्भर रहते हैं। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, तंजानिया। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 117, सुंडा गर्त कहाँ है? आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए, हिंद महासागर, इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 118, तलचर कोयले की खाने कहाँ है? आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी, ओडिशा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 119 है, संविधान सभा में यह किसने कहा था कि सरकारी नीति के निदेशक सिद्धांत किसी बैंक में दे उस चेक की भांति है जिसका भुगतान बैंक अपनी सुविधा अनुसार करता है? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, के टी शाह हो जाएगा यहाँ पे सही जवाब। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 120 है, ग्राम सभा एक या अधिक संख्या में निगरानी समिति का गठन कर सकती है, इस समिति गठन किससे किया जा सकता है? तो सही जवाब ऑप्शन डी हो जाएगा, ऐसे व्यक्तियों से जो ग्राम पंचायत के सदस्य ना हो। ऑप्शन डी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 121, सकल घरेलू उत्पाद किसकी माप है? आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी अर्थव्यवस्था के आर्थिक प्रदर्शन का एक बुनियादी माप है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, किसी देश की घरेलू आर्थिक गतिविधियों का। ऑप्शन बी यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 122 है, इनमें से किसके बदलने बदले में ग्राम समृद्ध योजना चलाई गई थी? तो दोस्तों आपको बताना है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, जवाहर योजना रोजगार योजना, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। जवाहर ग्राम समृद्ध योजना पूर्व में चल रही जवाहर रोजगार योजना का पुनर्गठित, सुव्यवस्थित और व्यापक स्वरूप है। यह 1 अप्रैल 1999 को प्रारंभ की गई। सितंबर 2001 से इसे संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना में मिला दिया गया। तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 123 है, निम्नलिखित में से किसके द्वारा प्रकाश संश्लेषण के लिए ऊर्जा मिलती है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, धूप। प्रकाश संश्लेषण के लिए ऊर्जा का स्रोत धूप यानी कि प्रकाश होता है। शर्करा के संश्लेषण के लिए पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के समय कार्बन डाइऑक्साइड का उपयोग कच्चे पदार्थ के रूप में करते हैं। रात्रि के समय पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं करते हैं और उस समय कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 124, निम्नलिखित में से किस तिथि को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा मेक इन इंडिया कार्यक्रम प्रारंभ किया गया था? महत्वपूर्ण प्रश्न है, आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से ध्यान रखिएगा। इसका सही जवाब जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, 25 सितंबर 2014 इसका सही जवाब है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 125, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस प्रतिवर्ष 8 मार्च को मनाया जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 126 है, निम्नलिखित में से कौन सा नगर राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में नहीं आता है? आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, कानपुर, इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 127 है, निम्नलिखित में से किसका गलत जोड़ा बनाया गया है? एक तरफ लोक नृत्य दिया गया है, एक तरफ राज्य है। तो आपको बताना है गलत जोड़ा इनमें से कौन सा है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा केरल। केरल का करगम राज्य से ये ऑप्शन जो है आपका गलत हो जाएगा। ऑप्शन ए सही जवाब है, क्योंकि जो करगम है तमिलनाडु का एक प्राचीन लोक नृत्य है जिसका प्रदर्शन वर्षा की देवी मरियम्मन की प्रशंसा में किया जाता है और इस नृत्य के नर्तक नर्तकी बहुत ही खूबसूरती से अपने सिर के ऊपर पानी के बर्तन को संतुलन में रखते हुए नृत्य करते हैं। ऐसा माना जाता है कि इस नृत्य की शुरुआत तंजावुर में हुई थी। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 128 है, पृथ्वी की किस अक्षांश रेखा पर सर्वाधिक लंबे दिन को सूर्य प्रकाश 24 घंटे उपलब्ध रहता है? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, इसका सही जवाब है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 129, चेरनोबिल परमाणु संयंत्र कहाँ स्थित है? तो आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, यूक्रेन। यूक्रेन इसका सही जवाब है, ऑप्शन बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 130, मैकमोहन रेखा भारत और चीन की सीमा निर्धारित करती है। डूरंड रेखा किन दो देशों की सीमा निर्धारित करती है? दोस्तों आपको बताना है दिए गए ऑप्शंस में से।
ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 131, निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में समता के अधिकार का प्रावधान है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, अनुच्छेद 14, इसका सही जवाब है। अनुच्छेद 14 से 18 तक में प्रत्येक व्यक्ति को समता का अधिकार प्रदान किया गया है। अनुच्छेद 14 में समता का सामान्य नियम दिया गया है जो व्यक्तियों के मध्य अनुपयुक्त विभेद को वर्णित करता है। ध्यान रखिएगा, ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 132 है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। सूची फर्स्ट में निकाय दिया गया है, सूची सेकंड में मुख्यालय है। तो आपको यहाँ पे सुमेलित करना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। ए का 4 कॉफी बोर्ड जो हो जाएगा बेंगलुरु कर्नाटक में स्थित है। बी का 3 हो जाएगा जो रबड़ बोर्ड है कोट्टायम केरल में स्थित है। तंबाकू जो बोर्ड है गुंटूर आंध्र प्रदेश में है। राष्ट्रीय जूट बोर्ड जो है आपका ऑप्शन फर्स्ट से मिलान हो जाएगा, कोलकाता पश्चिम बंगाल में है। महत्वपूर्ण प्रश्न है दोस्तों, ध्यान रखिएगा इस प्रश्न को। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। क्वेश्चन नंबर 133, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? इसमें आपको बताना है कि कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है। एक तरफ वित्तीय संस्था दी गई है, दूसरी तरफ स्थापना वर्ष है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी की स्थापना जुलाई 1956 में नहीं हुई थी। ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा क्योंकि सुमेलित नहीं है उसका चयन करना है दोस्तों, क्योंकि भारतीय जीवन बीमा निगम एलआईसी की जो स्थापना हुई थी सितंबर 1956 में हुई थी। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, सितंबर 1956 में हुई थी और यहाँ पे जुलाई 1956 दिया गया, इसलिए ऑप्शन डी यहाँ पे सुमेलित नहीं है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 134, निम्नलिखित में से किसकी सबसे कम सार्वभौमिकरण की संभावना है? आपको बताना है दोस्तों। तो यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ढांचागत सुविधाओं को बढ़ावा बढ़ाना यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 135, हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत है, आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, कच्चा तेल, इसका सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 136, सबसे बड़ा एक कोशिकीय जीव है। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन डी है, अमीबा है।
पृथ्वी पर पाया जाने वाला सबसे बड़ा एक कोशिकीय जीव अमीबा है। यह समुद्र की गहराई में पाया जाता है। इसका वैज्ञानिक नाम अमीबा प्रोटियस रखा गया है क्योंकि यह प्रोटोजोआ संघ का जंतु है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा अमीबा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 137, सब्जी के लिए काम आने वाले पौधों को, पौधे के अध्ययन को कहते हैं, क्या कहते हैं? तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा फ्लोरिकल्चर कहते हैं, सज-, सजावटी पुष्पों का संवर्धन व अध्ययन। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। ओलेरीकल्चर, यहाँ पे ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। फ्लोरिकल्चर जो होता है सजावटी पुष्पों का संवर्धन का अध्ययन किया जाता है। ओलेरीकल्चर में सब्जियों के उत्पादन से संबंधित अध्ययन होता है और पोमोलॉजी में फलों का अध्ययन किया जाता है और हॉर्टिकल्चर में फल, सब्जी, फूल, पौधों को उगाने और बेचने का अध्ययन होता है दोस्तों। तो यहाँ पे क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा ऑप्शन डी हो जाएगा ओलेरीकल्चर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 138 है, एक अज्ञात भारती की आत्मकथा किसने लिखी थी? तो दोस्तों आपको बताना है एक अज्ञात भारती की आत्मकथा किसने लिखी थी। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा option B Nirad C Chaudhuri, option B right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 139 है, इस इनका सही सुमेल कीजिए। एक तरफ पुरस्कार है, दूसरी तरफ संबंधित क्षेत्र है, तो आपको इसका सुमेल करना है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। एक का थर्ड अर्जुन का संबंध क्षेत्र जो है खेल से है। ऑप्शन बी में दिया गया आस्कर, आस्कर का सिनेमा से है। द्रोणाचार्य का जो है सी से हो जाएगा, यानी कि फोर से। खेल प्रति प्रशिक्षण प्रश-, प्रशिक्षक से हो जाएगा और पुलित्जर का जो होगा वो ऑप्शन सेकंड से हो जाएगा, डी से हो जाएगा। दोस्तों ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 140 है, डॉक्टर नॉर्मन ई बोरलॉग किस देश से थे? आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, अमेरिका इसका सही जवाब है। नॉर्मन आर्नेस्ट बोरलॉग एक अमेरिकी कृषि वैज्ञानिक थे जिन्होंने हरित क्रांति का पिता माना जाता है, जिन्होंने वर्ष 1970 के दशक में मैक्सिको में बीमारियों से लड़ने वाले गेहूं की एक नई किस्म विकसित की थी। हरित क्रांति में महत्वपूर्ण योगदान के लिए उन्हें वर्ष 1970 में नोबेल पुरस्कार से वर्ष 2006 में भारत के पद्म विभूषण पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 141, निम्न में कौन सुमेलित नहीं है आपको बताना है। दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, कर्मा मथुरा से संबंधित नहीं है, तो ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि कर्मा नृत्य शैली उत्तर प्रदेश के सोनभद्र और मिर्जापुर के खरवार आदिवासियों द्वारा आयोजित की जाती है। कर्मा मथुरा से सुमेलित नहीं है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 142, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, आपको बताना है दोस्तों। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, चैती रुहेलखंड। ऑप्शन सी यहाँ पे सही जवाब है, चैती रुहेलखंड सुमेलित नहीं है, ऑप्शन सी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 143, निम्नलिखित में से कौन सा उत्तर प्रदेश का लोक नृत्य नहीं है, आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो मुरिया एक नृत्य शैली है जिसे मुरिया जनजाति द्वारा प्रस्तुत किया जाता है। मुरिया एक आदिवासी जनजाति है जो छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में पाई जाती है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 144, उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल वाला जनपद है, आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो उत्तर प्रदेश में अधिकतम क्षेत्रफल वाला जो जनपद है वो लखीमपुर खीरी है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 145, वर्ष 2011 के अनुसार प्रदेश में पुरुष साक्षरता दर है, आपको बताना है कितनी है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पे इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी 77.3% इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 146, वर्ल्ड वाइड वेब बना है, किससे बना है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी, लाखों वेब पेजेस से बना है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 147, एच टी एम एल किसके लिए संक्षिप्त एक शब्द है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा एच टी एम एल का पूर्ण रूप जो होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज होता है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, hyper text markup language, option D right answer है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 148, इंटरनेट ऑफ थिंग्स है क्या है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको राइट आंसर का चयन करना है। तो इंटरनेट ऑफ थिंग्स दुनिया भर में उस, उन सभी फिजिकल डिवाइसों का समूह है जो इंटरनेट से जुड़े होते हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, फिजिकल वर्ल्ड है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 149, सी यू आई का पूर्ण रूप है। तो सी यू आई का पूर्ण रूप बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो सी यू आई का पूर्ण रूप जो होता है character user interface, option C right answer हो जाएगा, करेक्टर यूजर इंटरफेस। अगला क्वेश्चन और अंतिम क्वेश्चन है इस प्रैक्टिस सेट का, क्वेश्चन नंबर 150, बिग डाटा का प्रयोग कहाँ हो, कहाँ होता है? आपको बताना है दोस्तों बिग डाटा का प्रयोग कहाँ कहाँ होता है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा, बिग डाटा का उपयोग चिकित्सा, शिक्षा, मीडिया, मैन्युफैक्चरिंग, सूचना प्रौद्योगिकी, बैंकिंग आदि क्षेत्रों में किया जाता है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, ये सभी इसका सही जवाब है। बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा, विनोद शर्मा, इसका सही जवाब है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 102 है, निम्नलिखित में से किस फुटबॉल क्लब ने 27 फरवरी 2022 को लीग कप खिताब जीता है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, लिवरपूल। लिवरपूल इसका सही जवाब है।
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 103, निम्नलिखित में से किसे रामानुजन पुरस्कार से 22 फरवरी 2022 को सम्मानित किया गया है? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा नीना गुप्ता को। प्रोफेसर नीना गुप्ता को विकासशील देशों के युवा गणितज्ञों के लिए रामानुजन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नीना गुप्ता कोलकाता में भारतीय सांख्यिकी संस्थान में गणितज्ञ हैं। उन्हें यह पुरस्कार एफाइन बीजीय ज्यामिति और कंप्यूटेटिव बीजगणित में उत्कृष्ट कार्य के लिए दिया गया है। दोस्तों ध्यान रखिएगा। और नीना गुप्ता यह पुरस्कार प्राप्त करने वाली तीसरी भारतीय महिला है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 104, महिला एशिया कप हॉकी 2022 में भारत ने किस टीम को हराकर कांस्य पदक 28 जनवरी 2022 को जीता? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा चीन, इसका सही जवाब है। भारतीय महिला हॉकी टीम ने चीन की महिला हॉकी टीम को टू से हराकर महिला एशिया कप हॉकी टूर्नामेंट में कांस्य पदक जीता है। महिला एशिया कप हॉकी टूर्नामेंट का आयोजन 21 से 28 जनवरी 2022 तक मस्कट ओमान में सुल्तान काबूस स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में किया गया है। और इस टूर्नामेंट में जापान की महिला हॉकी टीम ने फाइनल में दक्षिण कोरिया की टीम को हराकर स्वर्ण पदक जीता है। दोस्तों तो जापान की टीम ने तीसरी बार यह खिताब जीता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 105, भारतीय महिला मुक्केबाज नंदिनी ने 81 किलोग्राम वर्ग में तिहत्तरवें स्ट्रेजा मेमोरियल टूर्नामेंट के सेमीफाइनल में फरवरी 2022 में कौन सा पदक जीता है? तो राइट आंसर जो यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए हो जाएगा कांस्य। भारतीय महिला मुक्केबाज नंदिनी ने तिहत्तरवें स्ट्रेजा मेमोरियल टूर्नामेंट के सेमीफाइनल में कजाकिस्तान की लज्जात कुंगाबाएवा से हराकर कांस्य पदक जीता है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 106, थल सेना अध्यक्ष मनोज मुकुंद नरवणे ने किस रेजिमेंट की बटालियनों को 23 फरवरी 2022 को राष्ट्रपति ध्वज प्रदान किया है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पैराशूट रेजिमेंट, इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 107, भारतीय महिला हॉकी टीम का कप्तान 21 फरवरी 2022 को किसे नियुक्त किया गया है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा Savita Punia, option B right answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 108 है, एटीपी 500 टेनिस खिताब जीतने वाले सबसे युवा खिलाड़ी फरवरी 2022 में कौन बने हैं? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा Carlos Alcaraz, option A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 109, सुमेलित कीजिए। सूची फर्स्ट में वैदिक पदावली दी गई है, सूची सेकंड में अर्थ दिए गया, दिया गया है, आपको इसमें सुमेल करना है। तो ऑप्शन ए में है मुनि, मुनि का पावन पुरुष ऑप्शन सेकंड से मिलान हो जाएगा। उद्गात्र का, उद्गात्र का सामवेद का ज्ञाता हो जाएगा। पुरुष, पुरुष का आद्र पुरुष हो जाएगा, फोर से मिलान हो जाएगा। और आर्य भा, यहाँ पे डी जो दिया गया है आर्य भाण, इसका जो हो जाएगा विवाह का संरक्षण। तो इस प्रकार इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी हो जाएगा, ए का टू, बी का थ्री, सी का फोर, डी का वन। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 110, दक्षिण भारत पर विजय प्राप्त करने का मिशन अलाउद्दीन खिलजी ने किसे सौंपा? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा मलिक काफूर को। इसका सही जवाब हो जाएगा। दक्षिण भारत पर विजय प्राप्त करने के लिए अलाउद्दीन खिलजी ने मलिक काफूर को भेजा। काफूर ने उन्नीस सौ काफूर ने बारह सौ चौरानवे से तेरह सौ सोलह ईस्वी तक दक्षिण भारत में तीन अभियानों का नेतृत्व किया। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 111, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की थी? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा डब्ल्यू सी बनर्जी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता व्योमेश चंद्र बनर्जी, डब्ल्यू सी बनर्जी ने की थी। यह अधिवेशन वर्ष अठारह सौ पिचासी, ध्यान रखिएगा अठारह सौ पिचासी में बंबई के ग्वा-, ग्वालिया टैंक स्थित गोकुलदास तेजपाल संस्कृत महाविद्यालय में हुआ था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 112, कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? आपको बताना है दोस्तों। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष श्रीमती एनी बेसेंट 1917 ईस्वी कलकत्ता, बत्तीसवां अधिवेशन वर्ष अठारह सौ छियानवे, अठारह सौ छियानवे में आयरलैंड की थियोसोफिस्ट महिला एनी बेसेंट भारत आई थी। ध्यान रखिएगा ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 113, गुप्त शासन के समय निम्नलिखित में से ऐसा व्यक्ति कौन सा था जो एक महान खगोल विज्ञानी व गणितज्ञ था? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा आर्यभट्ट, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 114, भारत की सर्वप्रथम बोलती टॉकी फीचर फिल्म कौन थी? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा आलम आरा, इसका सही जवाब है। भारत की सर्वप्रथम बोलती टॉकी फीचर फिल्म आलम आरा थी और जिसे दादा साहब फाल्के 1870-1944 नाम से जाना जाता है। वर्ष 1913 में राजा हरिश्चंद्र नामक मूक फिल्म बनाई थी। वर्ष 1931 में आलम आरा फिल्म के निर्माण के समय मूक फिल्मों का युग समाप्त हुआ, बोलती फिल्मों का युग प्रारंभ हुआ। यह प्रथम भारतीय बोलती फिल्म थी। इसके निर्माता अंद्रेशिर ईरानी थे। ध्यान रखिएगा ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 115, भूकंप की तीव्रता मापने के पैमाने को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा रिक्टर पैमाना कहा जाता है। तो रिक्टर पैमाना एक गणितीय मापक है जिसकी तीव्रता जीरो से नाइन तक है और प्रत्येक बिंदु की तीव्रता पहले बिंदु की तीव्रता का दस गुना अधिक होती है। समान भूमंडलीय तीव्रता वाले स्थानों को मिलाने वाली रेखा को भूकंपीय रेखा कहते हैं। ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सोलह, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के बारे में निम्नलिखित में से कौन सी बात सही है? तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। यहाँ पे इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। यह भूमि परिमाण से परे एक टेढ़ी मेढ़ी रेखा है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ सत्रह, पृथ्वी की सबसे लंबी पर्वतमाला कौन सी है? दिए गए ऑप्शंस में से आपको राइट आंसर देना है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, एंडीज पर्वतमाला। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ अठारह, जापान में होन्सु नामक द्वीप किसके लिए प्रसिद्ध है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी, लौह अयस्क के लिए। जापान का सबसे बड़ा द्वीप होन्सु अपने लौह अयस्क और तेल भंडारों के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, उत्तरी अमेरिका के तट से गुजरने वाली ठंडी महासागरीय धारा का नाम है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, लैब्राडोर धारा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ बीस, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है? तो ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, सहारा। सहारा मरुस्थल विश्व का सबसे बड़ा और गर्म मरुस्थल है। यह अफ्रीका के उत्तरी भाग में स्थित है। सहारा मरुस्थल में बीस से अधिक झीलें हैं, जिनमें से अधिकांश खारे पानी की झीलें हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्कीस, नरौरा नाभिकीय शक्ति केंद्र कहाँ स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से। तो इसका सही जवाब जो हो जाएगा, नरौरा परमाणु विद्युत केंद्र उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर जिले के नरौरा में स्थित है। यह भारत के उत्तरी पावर ग्रिड को विद्युत आपूर्ति करता है। ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ बाईस, भारतीय संविधान का अनुच्छेद उन्नीस प्रदान करता है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, छह स्वतंत्रताओं को प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ तेईस, राज्यपाल को पद की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ उनसठ के अनुसार राज्य का राज्यपाल संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश या न्यायालय के वरिष्ठतम न्यायाधीश के समक्ष पद, सक्षम पद एवं गोपनीयता की शपथ लेगा। राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ चौबीस, पृथक पंचायती राज मंत्रालय का गठन कब हुआ? तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, वर्ष दो हज़ार चार में। सत्ताईस मई दो हज़ार चार को एक नए मंत्रालय के रूप में पंचायती राज मंत्रालय की स्थापना की गई थी। यह मंत्रालय संविधान के तिहत्तरवें संशोधन और पंचायत में पंचायतों का विस्तार करने, अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के प्रावधानों को लागू करने और निरीक्षण करने के लिए उत्तरदायी है। ऑप्शन डी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक सौ पच्चीस, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मुख्यमंत्री के कार्यों को परिभाषित किया गया है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, अनुच्छेद एक सौ सड़सठ।
संविधान के अनुच्छेद एक सौ सड़सठ के अंतर्गत राज्यपाल और मंत्रिपरिषद के बीच मुख्यमंत्री एक कड़ी के रूप में कार्य करता है। जब कभी राज्यपाल राज्य के प्रशासन से संबंधित कोई सूचना और विधानसभा के प्रस्तावों के विषय में जानता है, जानना चाहता है तो मुख्यमंत्री को इसकी जानकारी राज्यपाल तक पहुंचानी होती है। ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 126, जवाहर रोजगार योजना का उद्देश्य है, आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो जवाहर रोजगार योजना का उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्रों में युवाओं को रोजगार उपलब्ध करवाना, बेरोजगार व्यक्तियों के लिए रोजगार के अवसर पैदा करना और इसके साथ ही साथ ग्रामीण आर्थिक और सामाजिक संगठन को सुदृढ़ करना है। तो ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा, ये सभी हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 127, अवमूल्यन का प्रमुख लक्ष्य होता है, तो आपको बताना है दोस्तों अवमूल्यन का प्रमुख लक्ष्य इनमें से कौन सा है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, निर्यात को बढ़ावा देना अवमूल्यन का लक्ष्य होता है। तो अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 128, ग्रीन हाउस प्रभाव वायुमंडल में किन, किस गैस का सबसे, किस गैस का स्तर बढ़ने से पैदा होता है? तो वायुमंडल में पाई जाने वाली गैसों में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत है। ध्यान रखिएगा जीरो दशमलव जीरो तीन प्रतिशत है होती है। यह गैस ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी होती है। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 129, दक्षिण, दक्षिण एशिया क्षेत्रीय सहयोग संघ का प्रथम सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ था? तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी, ढाका में आयोजित हुआ था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 130, निम्नलिखित में से दादा साहब फाल्के पुरस्कार का प्राप्तकर्ता कौन नहीं था? तो राइट आंसर जो हो जाएगा option C Gemini Ganesan, option C यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 131, 1 दिसंबर किस रूप में मनाया जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा विश्व एड्स दिवस प्रतिवर्ष 1 दिसंबर को मनाया जाता है। और विश्व एड्स दिवस की परिकल्पना सर्वप्रथम जेम्स डब्ल्यू बुन और थॉमस नेटर द्वारा अगस्त 1987 में की गई थी। वर्ष 1988 से यह दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाने लगा है। तो ध्यान रखिएगा ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 132, उस स्वतंत्रता सेनानी का नाम बताइए जिसके चित्र वाला 5 रुपए का सिक्का भारतीय रिजर्व बैंक द्वारा चलाया गया है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी है भगत सिंह, इसका सही जवाब हो जाएगा। शहीद भगत सिंह के जन्म शताब्दी के अवसर पर भारतीय रिजर्व बैंक ने कुछ विशेष सिक्के जारी किए। इन सिक्कों पर एक और भगत सिंह की तस्वीर के साथ शहीद भगत सिंह जन्म शताब्दी लिखा हुआ है। और भगत सिंह की जन्म शताब्दी को यादगार बनाने के उद्देश्य से रिजर्व बैंक ने वर्ष 2010 में कुछ सौ रुपये के नोट और 5 रुपये के सिक्के जारी किए थे। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 133, भारतीय पशु चिकित्सा विज्ञान अनुसंधान संस्थान अवस्थित है, कहाँ अवस्थित है आपको बताना है।
तो भारतीय पशु चिकित्सा विज्ञान अनुसंधान संस्थान बरेली इज्जतनगर उत्तर प्रदेश में अवस्थित है, जिसकी स्थापना अठारह सौ नवासी में हुई थी। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, अठारह सौ नवासी में इसकी स्थापना हुई थी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 134, जहांगीर ने मुख्यतः निम्नलिखित में से किस कला को संरक्षण दिया था? तो यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, चित्रकला को। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 135, अंग्रेजों के विरुद्ध खान अब्दुल गफ्फार खान द्वारा प्रारंभ किए गए आंदोलन का क्या नाम था? तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, लाल kurti, red shirt, option A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 136, वायु की गति निम्नलिखित के द्वारा नापी जाती है, आपको बताना है दोस्तों। तो वायु की गति एनीमोमीटर से मापी जाती है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। और वायुदाब बैरोमीटर के द्वारा। द्रवों के आपेक्षिक घनत्व मापने के लिए हाइड्रोमीटर का यूज करते हैं। और वायु की दिशा विंड वेन से, ध्यान रखिएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 137, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर चुनिए। सूची फर्स्ट और सूची सेकंड, तो यहाँ पे इसका सही जो जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। ए का 4, बी का 3, सी का 2, डी का 1, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। विटीकल्चर अंगूर की खेती से संबंधित हो जाएगा। वेजीकल्चर वृक्षों की कृषि, वेजीकल्चर वृक्षों की कृषि। पिसीकल्चर मछली पालन से हो जाएगा। ओलेरीकल्चर सब्जी की खेती। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 138, निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इकागी चीन, यहाँ पे सुमेलित नहीं दिया गया है। इकागी जो है रूस से संबंधित है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 139, निम्नलिखित दरों में से किससे होकर लेह जाने का रास्ता है? तो राइट आंसर जो हो जाएगा option A Zojila, option A right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 140, घाटे की वित्तीय व्यवस्था का अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, मुद्रा आपूर्ति में बढ़ोतरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 141, धुरिया लोक नृत्य है, आपको बताना है दोस्तों दिए गए ऑप्शंस में से। तो इसका सही जवाब हो जाएगा धुरिया लोक नृत्य बुंदेलखंड से संबंधित है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 142, भातखंडे संगीत संस्थान लखनऊ डीम्ड विश्वविद्यालय बना है। तो वर्ष 2001 में भातखंडे संगीत संस्थान लखनऊ डीम्ड विश्वविद्यालय बना है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 143, सुविख्यात चित्र सत्यम शिवम सुंदरम की रचना की थी, किसने की थी?
तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, शिवनंदन नौटियाल ने की थी, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 144, जनगणना वर्ष 2001 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सर्वाधिक साक्षर है? तो वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जैन सर्वाधिक साक्षर है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 145, वर्ष 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश में लिंग, वर्ष 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश राज्य में शिशु लिंगानुपात है। तो राइट आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी 902, यहाँ पे सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 146, एक कंप्यूटर जो कई कंप्यूटर को एक साथ एक नेटवर्क में जोड़े कहलाता है। तो एक कंप्यूटर जो कई कंप्यूटर्स को एक साथ एक नेटवर्क में जोड़े रखता है वो सर्वर कहलाता है, ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 147, एक गीगाबाइट समतुल्य है, किसके समतुल्य है? तो एक गीगाबाइट 1024 मेगाबाइट के समतुल्य है, ऑप्शन बी सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 148, निम्नलिखित में से कौन एक डीवीडी ड्राइव का प्रकार नहीं है, आपको बताना है। तो डीवीडी आरडी डीवीडी ड्राइव का प्रकार नहीं है, ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा, DVD RD. Next question, question number 149, निम्न में से कौन हाई लेवल लैंग्वेज नहीं है? हाई लेवल लैंग्वेज इनमें से कौन सी नहीं है? तो D plus plus high level language नहीं है, ऑप्शन डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 150, उबंटू में अंतर्निहित ब्राउजर का नाम क्या है? तो उबंटू में अंतर्निहित ब्राउजर का नाम फायरफॉक्स है, ऑप्शन डी राइट।